प्लिस बताइए पहला वाला हुगया थे ना फरस्ट कर लिया बच्चों फर्स्स डन के एस सर्थ टेम्ट जो से केंड थर्ड फूर्थ एस एंगल का कंस्रक्शन ने बिटा पहला वाला हम डोको ने कल लिया सेकेंड कंस्रक्शन में बाइसेक्टर आप यह वह वह भी मैंने करवा दिया, बाइसे करते है, देन्स के बाद, थर्ड है, एंगल बनाने है, different बच्चो बन गएंगल, okay, question number 3, done, question number 4 में क्या था, बच्चो, question number 4 में, align segment को, Moran, बच्चो बनने लगा कि नहीं बन रबताऊ, very good, question number 5, line segment को, question number 5 में, line segment को, गिवन पार्ट में ब्रेक करना बनने लगा आप लोगों से लाइन सेग्मेंट को गिवन पार्ट में ब्रेक करना बोलो 900 कोई 900 कह रहा है बेटा किसको नहीं बन रहा है ये लाइन सेग्मेंट को एक्वल पार्ट में ब्रेक करना जलो ठीक है देखो प्रकृति कैसे करते हैं बहुत ईजिये इसमें आपको करना क्या है घैसे यह आपके पास कोई light segment है इसको break करना है तो मैं red clerk mark कर रहा हूँ क्योंकि red black mirror दिखाई देगा तो यह दिखी क्या है आपके पास एक given line segment है बिटा इसको four equal part में break करना है तो इसका तरीका यह कि सबसे पहले आप इस line segment को बना लीजिए बनाने के बाद एक acute angle ले लीजिए उस random acute angle पर जितने part में break करना है equal equal arc दोनों तरफ एक line इस तरफ एक line इस तरफ equal equal arc चार part में पहला arc दूसरा तीसरा चोथा इधर भी पहला दूसरा तीसरा चोथा equal equal अब क्या करो इधर वाले end point को ऐसे मिलाते जाए और ये वाले point को इस से मिलाते जाओ अपने आप आपके चार point डिवाइड हो जाएंगे तो ये रेखिए यहां पर चार part बन गए एक part बन गया AM एक part बन गया MN एक part बन गया NO और एक part बन गया OB बोलो बन जाएगा की नहीं बनेगा yes sir okay so this is the way कि बेटा इसको हम इस तरीके से डिवाइड करेंगे done yes sir yes हाँ बिटा चलिए question number six देखिए perpendicular by sector हाँ बोलो लिशिका line segment के दौन तरफ equal equal angle बनाएंगी नहीं कोई ज़रूरत नहीं है acute angle equal बनाने की कैसा भी बना सकते हो कैसा भी बना सकते हो किसी भी angle पे ले सकते हो रेज जो है इधर उधर किसी भी angle पे ले लो और equal equal पे ले लो तो अच्छी बात है भाई यह भी मज़ेदार बात है ना बाकी किसी भी angle पे बना सकते हो equal angle लेने की ज़रूरत नहीं है ठीक है ना हाँ equal ले लो तो ज़्यादा अच्छी बात है जैसे यहाँ पे लिखा है at angle B construct any suitable angle BX पे ले लो हाँ यहाँ equal लिखा हुआ बच्छा यह देखिए A B Y equal to B X मतलब दोनों तरफ equal angle लेना मैंसे मैंने पढ़ा है जहां तक equal लेनी की ज़रूरत नहीं होती है बड़ यहाँ पे equal angle बना लो चलो अच्छी बात है तो जितना angle आपने यहाँ पे बनाया है उतना angle equal यहाँ पे बना लो और दूसरी बात मैंने equal angle आपको लेना सिखा भी रखा है construct करना भी बता रखा है कली पढ़ाया था equal angle कैसे बनाते है इस point पे रखो जितना angle बना हुआ है है ना एक radius ले लो एक radius ले लो और एक radius पे arc मार लो दूसरी ले लो उसी radius का arc मार दो फिर इसको measure करो यहाँ से यहाँ तक compass रख करके और यहा परपेंडिकुलर बाई सेक्टर भाई बता दिया है मैंने then construction of the equilateral triangle बोलो बनेगा की निए बने बने बनता है की निए बनता कल कराया था एस सो ओके यह सो construction of equilateral triangle then इसके बाद to construct of an equal triangle whose altitude is given ऐसा triangle जिसका altitude given है कल मैंने यह भी बताया था बता यह बनता है सभी से यह सो ओके हाँ एक बार फिर से बता दूँ प्रगती आपको नहीं बनता है यह प्रियांची नहीं बन रहा है चलो कोई बात नहीं देखो कैसे करते हैं तो सबसे पहले आपको इसका altitude given है 4 cm तो आप एक line खीच लो random कोई भी line तो यहां से लेके P से लेकर के Q तक की कोई भी line खीच ली अपने मन से कितनी भी बड़ी ओके देन आपको क्या करना है देन आपको यहां इस पे जो है किसी एक point पे एक आर्क गुमाईए यह आपने आर्क गुमा दिया फिर क्या बनाना है perpendicular तो आपको पता है perpendicular कैसे बनता है ना बिटा perpendicular के लिए तीन पार्ट करते हैं 60 60 60 then इसके बाद half angle यहां पे pointer रख करके यह cut करो यहां needle रख करके यह cut करो और join कर दो तो यह बन गया आपका 90 degree 90 degree को ही हम क्या बहुते हैं altitude यह हो गया altitude अब इसमें क्या कह रहा है कि altitude कि इतने cm का है बेटा 4 cm का है तो अपने उसमें 4 cm आर्क भरो राउंडर में और 4 cm का आर्क भरके इसके वो cut कर दो 4 cm तो यह आपने 4 cm कट कर दिया बोलो yes or no यह बिटा कल कराया जा चुका है समर्दी यह कल करा चुका हूँ क्या समझने वाली बात है यह 4 cm का आर्क यहां तक करा चुका हूँ यह 4 cm हो गया दैन इसके बाद क्या करते थे दैन इसके बाद यहां पर एक लाइन खीशते थे यह बनाते थे हम लोग एंगल और इसके बाद यह 60 यह 60 तो बीच वाला भी क्या हुआ करता था 60 हाँ तो इधर वाला 60 आया इधर वाला 60 आया तो बाकी के जो दो पार्ट बने उससे आप इसको क्या कर दीजिए, जॉइन कर दीजिए, तो ये भी 60 डिग्री होगा कि नहीं होगा बीच वाल एंगल, बताओ, होगा ना, होगा कि नहीं होगा, वाउगा, तो इस एंगल इसकोल, एक्यूट एंगल, सूरी, एकफिलेटर ट्रेंगल, चलो बोलो समझ में आया कॉन सा पॉइंट समझ में नहीं आया, क्ली अधियर है, लक्षमी, गुदी इवनिंग, क्या है परिकती नहीं आया क्या समझ में, प्रियांशी परिकती, रशी का सबसे पहले तुम यह जाने लो रिशीका कि कोई एंगल बना हुआ है उसमें 60-60 कैसे काटते हैं यह आप क्या करो कोई एंगल में ऐसे सेंटर पर रख करके निडल इसको गुमा दो कमपास से इसको गुमा दो समझ गए और फिर बिटा जितनी रेडियस है यहाँ पर रखो कमपास की निडल को एक आर के यहाँ पे काटो फिर नेडल को यहाँ पे लाओ एक आर के यहाँ पे काटो तो बिटा यहाँ तक का एंगल होता है 60 अगला तक भी होता है 60 और अगला भी होता है 60 तो 60 प्लस 60 प्लस 60 कितना हुआ 180 और एक स्ट्रेट लाइन का एंगल कितना होना था 180 एगरी कर तो इस बात से चलो अब देखो बिटा तो तुम क्या है पहले तुम्हें 90 डिग्री बनाना है तो वही सेंटर रखा से रेडियस घुमा दी और तीन पार्ट में ब्रेक कर दिया तो यह 60 है और इधर वाला भी क्या है 60 बुलो क्लियर 60 अब यहाँ पर निडिल रख करके एक आर कैसा काटो और यहाँ पर निडिल रख करके एक आर कैसा काटो तो 60 और 60 का हाफ मिल जाएगा मतलब कि 30 और इसको जॉइन कर दोगे तो यहाँ तक का 60 और यहाँ तक का 30 बुलो टोटल कितना हो गया 90 क्लियर है, यहां तक का 60 और यहां तक का 30 टोटल हो गया 90, ठीक है ना, ओके, अब देखो, अब क्या करना है, 90 बनाने के बाद इसमें कहरा, 4 cm का altitude है, तो scale से 4 cm यहां तक की लेंथ ना पलो, समर्दी, scale से यहां तक 4 cm की या compass से यहां तक 4 cm की length ना पलो, माल लिए, बोलो yes, अब क्या करो, अब आपको यहां पर एक line खीच नहीं है, हलकी हलकी सी, यह एक line खीचो, और center पर रख करके इसको एक arc को गुमा दो, गुमा दिया, अब इसके 3 पार्ट तोड़े, 60, 60, 60, यह 3 पार्ट हो तोड़े, अब यदि मैं इसको यहां से यहां मिला दूँ, और इसको यहां से यहां मिला दूँ, तो बताओ, यह total angle बीच का 60 degree होगा की नहीं होगा, यह सर होगा, हाँ, तो यह बन गया आपका equilateral triangle, clear हुआ, बन जाएगा, यह सर बन जाएगा, यह सर बन जाएगा, अब इस question number 9 करते हैं, construction of a triangle given its base, some of the other two sides and one base angle, बच्चो नई चीज़ है एकदम, अम note करो, चलो लिखो heading डालो, अब दो तीन construction ही बच्चे है, यह new है एकदम, नया नया, थोड़ा सा, आपको मतलब नया लगे गई, लिखो heading डालो, construction of a triangle, समर्दी कौन सा कर रही हो, 9th, तो 9th देखो भी, बाकी सब तो कल का था, अब 9th आज का topic है न, देखो यहां, construction of a triangle given its base, मतलब क्या given रहेगा बच्चा, आपको base दिया रहेगा, तो आपको base की length दी रहेगी, base आपको given रहेगा, है न, कि इतने centimeter है, and some of the other two sides, and one base angle, और बाकी की दो side का sum दिया रहेगा, मतलब एक जो दोनों side का sum यह है, और क्या दिया रहेगा, एक base angle, base angle, तीन चीजे दी रहेगे बच्चों, बस, यह तीन चीजे, some of the other two sides, and a base angle, लिखो बच्चों, लिखो बेटा, पन्ना पलेट करके लिखो आँगे, construction of a triangle, given its base, some of the other two sides, and one base angle, चलो कैसे करते हैं, देखिए, यह example अपने पास, constructed triangle with base of length 5 cm, एक triangle बनाओ, हम समर्दी दुबारा नहीं बताएंगे, तुम देख, नहीं पढ़ोगी तो, करने, नहीं, नहीं, तो सबके हिसाब से काम करेंगे, constructed triangle with a base of length 5 cm, एक आपको triangle बनाना है, जिसकी base की length कितनी 5 cm, मतलब आपके पास जो base है, वो 5 cm का है, sum of the other two sides is 7 cm, जो बाकी की दो side है, अब वो पता नहीं कैसे गई है, बट उनका sum, मतलब इसका, और इसका sum, कितना sum दिया है, 7 cm, and one base angle, कोई base angle, चाहिए वाला ले लो, चाहिए वाला ले लो, क्या है, 60 degree, दोनों नहीं, कोई एक base angle 60 degree है, तो कैसे बनाएंगे, चलो, तो इसको लिखना पड़ेगा, कैसे लिखोगे, बिटा, इंट्रे एंगल, ABC, मानलो, base है, BC, तो सबसे पहले, base बनाओ, बच्चों, BC, 5 cm का base बना लो, अपने pen, उससे compass से, scale से, 5 cm का base बना लो, ओके, 5 cm का base बना लिया, अब मानलो, एक angle 60 degree है, मानलो, B पर बनने वाला angle 60 degree, मानलो, लिखो, let ABC equal to 60 degree, ABC, मतलब, B पर बनने वाला angle 60 degree, मानली आपने, ये वाला angle, ठीक है, ABC equal to 60 degree है, ओके, and sum of the two other sides is 7 cm, बाकी की दो side का sum कितना है, 7 cm, तो दो बाकी की side है, उनका sum है, 7 cm, तो AB plus AC equal to 7 cm, दो अलग-अलग sides मानलो, बच्चे लोगों, AB plus BC equal to 7 cm, चलो, क्या करना है, बिटा, ये B पर 60 degree है ना, तो B पर 60 degree बनाओ, तो B पर वो क्या करो, घुमाओ पूरा-पूरा, और घुमाने के बाद 3 हिस्से कर दो, तो एक जो हिस्सा बनेगा, वो क्या होगा, 60 degree, अब इसको 60 degree को जोड़ते हुए, थोड़ी दूर तक ले जाओ, तो ये बन गया आपका 60 degree, तो ये C हो गया, ये B हो गया, और इसको ले करके जाओ, लाच जाते जाओ, जाते जाओ, इसको X को ले लो 60 degree, अब देखेंगे बच्चों, क्या करना है आपको, ये जो 7 cm है, जो सम था, उसको इस वाली जो रे आपने बढ़ाई है, unlimited बढ़ाई है, उस पे काड़ दो, देखो क्या क्या किया अभी तक, अभी तक हमने BC बनाया, BC की उपर ये angle बनाया, angle बना करके इसको जब तक ले गए, यहां तक लेते जाओ, ये लेते गए, ठीक ना, कितने cm, 7 cm का इस पे आर्क कर दिया, तो ये हो गए, आपके पास 7 cm का आर्क, अब अगला काम क्या करना है बच्चों, अगला काम आपको ये करना है कि, C से लेके D को मिला दो, ये जो लाइन है, इसको जोईन कर दो, CD को, देखो लिखा हो याँ पर, ये देखो, जोईन CD, अगला काम आपको CD को जोईन करना है, क का perpendicular bisectl लेना तो कैसे लेते हैं आदे से ज़्यादा length 1R के यहाँ D point रख करके 1R के यहाँ C point रख के 1R के यहाँ और D point रख के 1R के यहाँ दोनों को join कर दो किट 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 जैसे join करोगे आपको क्या मिल जाएगा point A मिल जाएगा और यही आपका बन गया triangle कहां बना triangle यह देखो red color वाला A को C से join कर दीजिए और यह बन गया आपका triangle चलो बनाओ सब लोग इसको अपनी अपनी copy में और मेरा को बना के shand करो अच्छे से step of construction को follow करते हुए बनाईए question number 10 construction and triangle given its base difference of the other two sides and base angle देखो पिछले बार क्या दिया था sum of the two sides दिया था पिछले बार दिया था दो side का sum किसका किसका इसका और इसका है ना अब इस बार आपको difference दिया है two sides का difference दिया हो तो कैसे करेंगे देखे तो एक triangle है मानलो सो question देखो बच्चो example constructed triangle with base 7.5 cm तो बच्चो 7.5 cm base का triangle base ले लो तो सबसे पहले 7.5 का अपने अपनी copy make base बना लो बच्चो सब लोग घड़ा घड़ा जल्दी से सबने base बना लिया BC का base बना लिया scale तो लाई नहीं हो कैसे बनाऊगी 7.5 cm का base बनाऊ 7.5 होगा बहतरीन वेटा ठीक है ना 7.5 का base बना लिजे अब इसके बाद क्या गरना बच्चो अब इसके बाद देखे आपको दे रखा है कि given a triangle ABC base equal to 7.5 अब difference of other two sides किता दे रखा है 2, 2.5 ठीक है ना तो बच्चो यहाँ पे हमारे पास 2 case बनेंगे क्योंकि difference of two sides है है ना difference of two sides है तो जैसे अपने पास triangle है BC देखो बच्चो ध्यान से समझो यह line तोड़ी सी difficult है ABC तो कहरा difference of two sides तो हो सकता है AB minus BC हो 2.5 या हो सकता है AC minus AB हो 2.5 BC तो given है ना BC तो given है 7.5 तो यह चीज़े हो सकती है या तो AC minus AB minus AC या AC minus AB दोनों ही 2.5 हो सकते हैं अब एक base angle कितना दिया गया है आपको 45 degree ठीक है ना तो हम first case के लिए करेंगे बच्चों लिखे अपने पनी copy में let AB minus AC equal to 2.5 मतलब हम यह मानके चल रहे हैं कि AB बड़ा है और AC छोटा है और AB में से AC को मानस किया तो 2.5 नोट करो देखो दो case हैं दो case में पहला case मानके चलो और फिर दूसरा case मानके चलना जैसा पहला case ड्राइब करोगे वैसे दूसरा कर देना है same to same जी नहीं कोई एक बनाना पड़ेगा एक्जाम में डन चलिए अब देखते हैं AB minus AC equal to 2.5 अब क्या करना है पहला step कर लिया अब इसके बाद बिटा 45 degree बनाओ तो वही तरीका है 90 बना करके 90 का half कर दिया तो यह 45 बन गया यह फिर भूल गई 90 कैसे बनेगा देखो बच्चों यहाँ पर 180 बनाना पड़ता है फिर इसके दो तुकड़े करने पड़ते हैं 60-60 के फिर यहाँ पर ऐसी line खीचनी पड़ती है तो यह 90 बन जाता है एक तो तरीका यह है और दूसरा तरीका यह है कि प्रोटेक्टर रखो directly और 90 degree खीच दो यह ऐसे तो भी बन जाएगा ठीक है तो draw एंगल हो गया 45 degree क्या बुल दी बिटा 90 का half करेंगे तो 45 तो पहले 90 बनेगा यहां तक 90 आगया फिर 90 का इधर से आर्क काटो एक इधर से आर्क काटो तो यह बन जाएगा 45 रिशिका समझ में आया बीपर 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 मानाना है आपको ठीक ना बीपर आपको यहां बनाना है कितना 45 degree 45 वो 45 का half होता है 90 का half 45 यह 90 है इधर रखके काटा इधर आएगा इधर रखके काटा इधर आएगा यह जोईन कर दिया तो यह भी 45 और यह भी 45 जोड़ करके देख लो 45 प्लस 45 5 प्लस 5 10 केरी आई 0 4 और 4 और 8 एक 9 चलो बच्चों यह हो गया अब यह जो 45 बनने के बाद एक लाइन 60 से खीज देना जितनी बड़ी मर्जी उस लाइन को खीज दो खीज दिया बोलो डन बेरी गुड अब बिटा इसमें यह जो लाइन कीची है ना इस पे 2.5 का आर्क काटो यह जो लाइन कीची है इसमें 2.5 का आर्क काटो हाँ अब इस पे 2.5 का आर्क काट दो आर्क काट दिया इतना बड़ा नहीं होगा 2.5 थोड़ा कम होगा हाँ जहां पर 2.5 का आर्क काट जाए बच्चों उसको आप जो है इसको C से मिला दो नी मिला दो जोईन सीडी तो आर्क काट दिया और सीडी से मिला दिया मिला दिया बिल्कुल सही है मिला दिया अब बच्चों यह जो सीडी लाइन आई है इसका ले लो परपेंडिकुलर बाई सेक्टर तो एक बार C पे रख करके यह करो D पे रख के यूँ करो C पे रख के यूँ करो और D पे रख के यूँ करो परपेंडिकुलर बाई सेक्टर कट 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 यह गया है ना परपेंडिकुलर बाई सेक्टर आदे से ज़्यादा लेंथ लो ना यह जिस पॉइंट पे काटे गा बेटा वो बनेगा आपका पॉइंट A और बने आपका ट्रियांगल बच्चो A, B, C लाओ हमें दो आदे से जादा रगजा और रगजा और रगजा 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 शान्त बैठो तूम मिलतों के दो पॉइंट ये मिल गया पॉइंट A ये है पॉइंट B और ये है पॉइंट C ये है पॉइंट कोशन नंबर 10 बनाई ये बच्चों अच्छे से सो A, B, C, is there or required रहेंगा जी जी डन बोलने दो बच्चों को फिर उसके बाद आंगे बढ़ेंगे ये पॉइंट वाज़सी की से Alberta वहाज हम लेवन सेото दोल्टोलτε से बाहिं झाल मलतोले शीन तुम सबसा इक साथ से से कलो सेकेंड कुस्चन फस्ट बस किया है बचो डन चलें आंगे कर लिया नहीं करा भी तरी तरी ठीक है चली लास्ट कुस्चन लिखिए साथी लास्ट होना जाए हाँ कुस्चन लिखिए construct a triangle with given parameter इसमें आपको parameter दी गई है और base angle दिया रहेगा लिखिए constructed triangle with given parameter and base angle उसकी कोई जरुदत नहीं वो दूसरे तरफ से किया गया है उन नीचे की तरफ 2.5 काटा है उसमें ऊपर काता था इसमें नीचे बताया दना में दो पार्ट होंगे इसके एक एबी गिर्टर देन एसी दूसरा एबाला पार्ट रहेगा एक बनाना है कोई रहन दो चलिए लिखे question बच्चों constructed triangle of a given parameter and base angle एक triangle बनाना है जिसमें आपको parameter और base angle given है कैसे करेंगे लिखो question like a constructed triangle with perimeter 11.8 centimeter constructed triangle with perimeter 11.8 centimeter with 11.8 centimeter and base angle 60 degree and 45 degree चलिए constructed triangle of given perimeter and base angle देखे आपके पास perimeter है 11.8 और base angle 60 degree है और 45 degree तो बच्चों perimeter का मतलब क्या होता है समझेंगे perimeter का मतलब क्या होता है perimeter मतलब all sides का सम a b c perimeter का मतलब होता है ab plus b c plus c a हां तो very good बिटा ab plus b c plus c a की value दी गई आपको 11.8 और साथ में दो base angle base angle मतलब नीचे वाले एंगल एक base angle ये दे रखा आपको 60 degree और एक base angle आपको दे रखा किते degree 45 तो ये दो angle आपको दे रखें बच्चों हम आपको अब बनाना है triangle क्या तीन जानकारी दी गई है एक perimeter दिया गया है और दो base angle और आपको बनाना है triangle आईए कैसे करते हैं बच्चों देखे to constructed triangle ABC तो सबसे पहले आपको क्या करना है एक lambi c जो आपको total side दी गई है d e 11.8 की बड़ी c side खीच लो जो total side दिया गया है d e हाँ ठीक है d e बड़ा सा length खीच लो जो पूरी length है d e d e d e d e d yes अब देखो बच्चों अब क्या देखे रखा आपको आपको दो angle दे रखे हैं एक दे रखा है 60 और एक दे रखा 45 60 का half कर दो कित्ता होता 30 और 45 का half कर दो कित्ता होता साड़े बाईस साड़े बाईस हाँ 22 and half तो एक कोने पर 45 बनाओ एक 30 बनाओ और एक कोने पर क्या बनाओ 30 कैसे बनाएंगे प्रोटेक्टर रख के बना लो या तो और दूसरा तरीका अपना 90 डिग्री वाला है उससे बना लो 30 ये कैसे बनाएंगे तो ये एंगल खीचा उस पॉइंट पर पूरा-पूरा फिर उसके 3 तुकडे ये आगया 60 60 के 2 तुकडे कर दिये तो 30 बन गया इससे जाने वाली लाइन को खीच दो लंबे से ये खीच दो अब इसके लाइन नहीं हो तो अपने मन से ही खीचना पड़ेगा मैं बूलू या ना बूलू दूसरा देखो साड़े 20 साड़े 20 मतलब कैसे या तो प्रोटेक्टर में देख लो डिर्कली 22.5 या अगर 90 डिगरी करके बनाना हो तो पहले यहाँ पर 90 बनाओ 90 बनाने के बाद 90 का हाफ कर दो तो ये बन जाएगा 22.5 ये देखिए ये दोनों हो गए खटा तो ये दोनों बाई सेक्टर को आप जाने दो देखो क्या हो गया दोनों बाई सेक्टर जिस पॉइंट पर मिलते हैं उसका नाम दे दो A क्या नाम दे दो A यस दोनों बाई सेक्टर जहाँ पर मिलते हैं उसका नाम दे दो A अब आपको क्या गन्ना देखो एक लाइन आपके पास बनी है D E D A और एक लाइन बनी है आपके पास A E दोनों के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर लो एक बार A D का बाइसेक्टर तो A पर निडल रखके यूं काटा D पर रखके यूं काटा ए पर रखके यूँ काटा डी पर रखके यूँ काटा ए पर रखके डी पर रखके एक बार ए पर रखके डी पर रखके और दोनों को जॉइन कर दो यह अपने जॉइन कर दिया तो जिस पॉइंट पर कट करेगा वो पॉइंट कहलाएगा बी लाओ दरूँ आदे से जादा ये आधा थोड़ा जादा ये लो आधा जादा ठीक है न तू इधर भी आदे से जादा इधर आदे से जादा दो पॉइंट मिल गए एक ये मिला एक ये मिला जोइन कर दो ठीक है बच्चों समझ मा गया अब जिस पॉइंट को जॉइन कर दिया वो पॉइंट के लाएगा बी यहाँ जो जमीन पे गिरा आपको ये पॉइंट ये बी नान दे दो इसका अब देखिए अब यही काम करना है इस वाले बाई सेक्टर के साथ किस के साथ एई के साथ आदे से ज्यादा लेंथ लेकर के एक उपर काटो एक ए से काटो एक ए से इधर काटो फिर एक ए से लेकर के काटो कट जाएगा दो पॉइंट पे ठीक है एक AE का Bicector निकालू अब इसको जॉइन कर दू नीचे तक और जिस पॉइंट पर यह आ करके इसको हिट करें बेस को वो पॉइंट हो गया C तो बन चुका है आपका triangle ABC बताओ मुझे समझ में आया की नहीं है चैप्टर खतम हो गया बन गया ना triangle ABC यह A को B से मिलाओ और A को C से मिलाओ बस बन गया triangle ABC यही तो triangle है सबी लोग reply करें done की not done करो बच्चों ठीक है तो यह हो गया बच्चों finish आपका यह chapter कल से हम लोग start करेंगे motion homework है मैं बिना जब तक आप लोग इसको पूरा नहीं करेंगे तब तक मैं जब तक पूरा करके नहीं दिखाओगे तब तक मैं नहीं मानूंगा तो आप लोग को इसको पूरा करके मुझे भेजना एक बार पूरा solve करके जितना यह pdf टॉपर्स वाला है कि है कि है कि है कि है कि है कि तरी वाली जो पीडियाफ आपने कहां जिपर आपक्ट कर दीजिए हाँ बेटा वह एक पेड़ गुरूप है उसमें आई हुई है अच्छा उसमें आई है हाँ देख लो सारी पीडियाफ उसी में भी हिस्ता हूं में चलो ठीक है बच्चो तो आज की क्लास यहीं पर हमापन समाप्त करते हैं और आप मेरे को यह करके भेजोगे बोलो आज शाम तक पूरा कर दोगे फूल पीडियाफ यह वाला देखना है और इसके बाद में एंसी आर्टी वाला करना है हाँ बेटा बोलिए है सब मेरे अभी एक्जाम एक्जाम आने वाले इसलिए में हुंबख नहीं कर पाऊंगी चलो ठीक है ठीक है तो तुम बाद में करके दे दिना ठीक है बट इसको एक बार पढ़ लेना क्योंकि कंस्ट्रक्शन इससे बाहर नहीं आएगा और कल से अपन कर दो